कि जनता का जो आक्रोश है वो वर्तमान जो सरकार है उसके पूरी तरीके से खिलाफ। हमारे राष्ट्र अध्यक्ष को केवल राजनीतिक फ़ायदा लेना होता तो वो आज किसी न किसी गठबंधन के हिस्सा होते और केंद्र में भी मंत्री ने बिहार में तीसरी नंबर की सरकार वर्तमान सरकार को बना दिया है, वर्तमान मुख्यमंत्री को बना दिया है, बावजूद उसके मुख्यमंत्री है। अब देखिए उपचुनाव में भी जनता वापस से पलायन की स्थिति वहीं पर है। तो कम से कम बाहर में भी जो अन्य प्रदेशों में भी बिहारी फंसे हुए थे, chirag paswan जी लगातार पत्राचार करके।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Live Nation7 में आपका स्वागत है। मैं शादाब मलिक। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Tarapur में विधानसभा का उपचुनाव होना है, ऐसे में हमारे साथ मौजूद हैं Bhagalpur के Deputy Mayor Rajesh Verma और हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि क्या हाल है Tarapur का।
देखिए, हाल तो ये आप जब जनता के बीच जा रहे हैं तो सारी चीज़ें स्पष्ट है अपने आप में कि जनता का जो आक्रोश है वो वर्तमान जो सरकार है उसके पूरी तरीके से खिलाफ है। जब आप नली गली की बात करते हैं, आप सात निश्चय योजना की बात करते हैं, हर घर जल के नल की बात करते हैं, तो आज 16 साल में आज भी लोग उसी बेसिक मूलभूत समस्याओं के लिए ही गुहार लगा रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं। तो हर लोग एक उम्मीद से चिराग जी की तरफ इसलिए देख रहे हैं क्योंकि बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट के विज़न में उन्होंने ना केवल मूलभूत समस्याओं से निजात की बात कही है, उसके साथ साथ आधुनिकरण के साथ कैसे हमारा बिहार आगे बढ़े, कैसे रोज़गार की बात हो। और ये लड़ाई इतनी आसान नहीं है। अगर ये लड़ाई इतनी आसान रहती या हमारे राष्ट्र अध्यक्ष को केवल राजनीतिक फ़ायदा लेना होता तो वो आज किसी न किसी गठबंधन के हिस्सा होते और केंद्र में भी मंत्री होते, बिहार सरकार में भी आज हमारे मंत्री होते और विधायक भी चुन के जाते। लेकिन किसी न किसी को इसकी पहल करनी थी। तो मुझे इस बात का गर्व है कि हमारे राष्ट्र अध्यक्ष जी ने इस पहल को किया। भले आ, हमारे पास विधायक नहीं है, भले हमारे पास मंत्री नहीं है, भले जोड़ तोड़ की आ, तमाम कोशिशें प्रयास किया जा रहा है, लेकिन इस बात की खुशी है कि हमारे राष्ट्र अध्यक्ष जी मजबूती से आज भी खड़े हैं और अकेले लड़ने के लिए तैयार हैं।
तो क्या लगता है कि जिस तरह की चुनौती सामने है, एक तरफ तेजस्वी यादव हैं तो दूसरी तरफ अब कन्हैया कुमार को भी युवा चेहरा बनाकर कांग्रेस ने आगे लाने की बात की है और वो भी अब Tarapur भी आने वाले हैं, तो ऐसे में अब क्या लगता है कि कांटे की टक्कर होगी?
नहीं, लोकतंत्र है, हर व्यक्ति प्रचार प्रसार अपनी अपनी बातों को मजबूती से रखने का लोगों को पूरा अधिकार है। लेकिन जो आम जनता है, जो स्थानीय जनता है, उनको ये देखना है, उनको ये तय करना है कि क्या वर्तमान सरकार, जिसके हमने पहले विधायक चुने, जिसके विधायक 10 साल से रहे, जिसके विधायक 15 साल से रहे, जिसकी सरकार 16 साल से रही या उसके पहले भी सरकार रही, उन्होंने इनके हित की कितनी बात की और बात करने के बाद कितना धरातल पर उतारा। तो यह स्थानीय जनता को किसी चीज़ से गुमराह करने की आवश्यकता नहीं है, वो सब जानती है। और जो लोकतंत्र है उसमें जनता ही निर्णय करती है और जनता सही समय पे अपने आप निर्णय करेगी, वो सब लोगों के बीच में स्पष्ट होगा। जनता ने बिहार में तीसरी नंबर की सरकार वर्तमान सरकार को बना दिया है, वर्तमान मुख्यमंत्री को बना दिया है, बावजूद उसके मुख्यमंत्री है। अब देखिए उपचुनाव में भी जनता तीसरे नंबर का ही प्रत्याशी उनके प्रत्याशी बनाने जा रही है।
तो आपके प्रत्याशी अगर जीतते हैं तो जनता के लिए क्या आपने ऐसा प्लान कुछ किया है कि उनके हक में बेहतरी के लिए आप लोग करेंगे?
देखिए, हमारे राष्ट्र अध्यक्ष जी ने पूरी तरीके से स्पष्ट कहा है और हमारे राष्ट्र अध्यक्ष जी ने इस चीज़ के लिए आप समझिए कि राजनीतिक नुकसान हो हो पद का नुकसान हो हो हमारे पार्टी को नुकसान झेलना पड़े, वो झेलने के लिए तैयार है, लेकिन कम से कम एक व्यक्ति तो है जो कि नीतीश कुमार के खिलाफ में, नीतीश कुमार के खिलाफ में नहीं, उनकी नीतियों के खिलाफ में। आज सिर्फ आप आश्वासन देकर कब तक इस चीज़ को चलाएंगे कि हम हर घर में जल का नल दे देंगे, हर लोगों को रोज़गार दे देंगे। आज लॉकडाउन के टाइम पे लाखों बिहारी वापस बिहार आए थे तो उन्होंने ही आश्वस्त किया था कि हम लोग, आप लोग छोड़कर मत जाइए बिहार, हम लोग बिहार में ही रोज़गार देंगे। आज पूछिए तो कितने लोगों को वहाँ रोज़गार मिल गया, जो बाहर से लोग यहाँ पर आए वो कितने लोग यहाँ ठहर गए, आज वापस से पलायन की स्थिति वहीं पर है। तो कम से कम बाहर में भी जो अन्य प्रदेशों में भी बिहारी फंसे हुए थे, chirag paswan जी लगातार पत्राचार करके उन, उनके लिए मांग कर रहे थे, उनके बेहतरी के लिए मांग कर रहे थे, उनको सुख सुविधा मुहैया उसके लिए मांग कर रहे थे, रोज़गार के लिए मांग कर रहे थे। तो रोज़गार कब आएगा? जब आपके यहाँ इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट के लिए अलग अलग कंपनी आएगी, आप ऐसा एक माहौल यहाँ के बड़े बड़े कंपनी को इन्वेस्टर के लिए दीजिएगा, उसको कुछ सुख सुविधाएँ दीजिएगा, उनको बताइएगा कि हम किस किस तरीके से आपको क्या सुविधाएँ देंगे, तब तो कोई बाहरी कंपनी इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट करने बिहार आएगी। लेकिन इस ओर कोई ध्यान नहीं, वही घिसी पिटी बातें हैं, वही पुरानी बातें हैं, हर घर जल नल रोजगार।
तो मतलब उस क्षेत्र में आप लोग काम करेंगे।
बेशक हमारे हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष उस क्षेत्र के ही तमाम मूलभूत समस्या को ही मुद्दा बनाते हुए वो आगे बढ़ रहे हैं और उनका अंतोगत्वा जो मिशन है वो वही है कि मूलभूत समस्या से निजात के साथ साथ आधुनिकीकरण के साथ बिहार कैसे आगे बढ़े।
तो ये हमारी बात हुई rajesh Verma से। उन्होंने साफ तौर से ये बात कही कि बिहार भागल जो चुनाव होना है Tarapur और कुशेश्वर स्थान में, वहाँ जिस तरह से चुनावी जंग चल रहा है, अब ऐसे में 30 अक्टूबर को जनता ही फैसला करेगी और 2 नवंबर को रिजल्ट आएगा। देखना है कि किसके सर पे सेहरा बांधती है यहाँ की जनता। तब तक आप बने रहे हमारे साथ, देखते रहे हमारा वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक के जरिए देख रहे हैं तो पेज लाइक करें, साथ ही ट्विटर हैंडल पर हमें फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।